T20 world cup final शुरू होने में कुछ ही घंटे बाकी है। भारत और साउथ अफ्रीका की टीम्स इस बड़े मैच की तैयारियों में लगी है, लेकिन मैच पर बारिश का साया मंडरा रहा है। बारबाडोस में होने वाले ये मैच बारिश से पूरी तरह धुल सकता है और अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा? साउथ अफ्रीका वाले पहली बार किसी आईसीसी इवेंट के फाइनल में पहुंचे हैं। इससे पहले इनकी मेंस टीम ने कभी भी किसी वनडे या T20 world cup का फाइनल नहीं खेला है, जबकि भारतीय टीम ने 2007 में T20 world cup जीता था। ये इस फॉर्मेट का पहला वर्ल्ड कप था, यानी दोनों में से जो भी टीम जीती इतिहास बनना तय है। लेकिन इस इतिहास के रास्ते में खड़ी है बारिश। इस वर्ल्ड कप के कई मैचेस में बारिश खलल डाल चुकी है और अगर फाइनल में ऐसा कुछ हुआ तो रिजल्ट के लिए कम से कम 10 ओवर का गेम होना चाहिए। ये भी जान लीजिए कि इस वर्ल्ड कप के लिए आईसीसी ने रिजर्व डे रखा हुआ है, यानी ये गेम अगले दिन भी खींचा जा सकता है। लेकिन अगर उनतीस तारीख को कुछ ओवर्स फेंक दिए गए तो रिजर्व डे यानी 30 तारीख को गेम वहीं से शुरू होगा। इतना सब करने और रिजर्व डे के बावजूद मैच संभव ना हो पाए तो आईसीसी ने सुपर ओवर की व्यवस्था की है, यानी सुपर ओवर के जरिए भी विजेता चुना जा सकता है। लेकिन अगर ये भी नहीं हो पाया तो इंडिया और साउथ अफ्रीका को जॉइंट विनर घोषित किया जाएगा।